नमस्कार मैं डॉक्टर दिपांकर बैनर जी बोल रहा हूँ फ्रम आइडियल फर्टलिटी आई बेफन जेनेटिक सेंटर प्राइवेट लिविटेड जो की मद्रपरदेश में इस्तित है मैं गानीकॉलिएस्ट हूं इस्पेशल इंट्रेस्ट इन रिप्रोड़क्टिव मेडिसिन और फीटल मेडिसिन हम रेगुलर्ली आई ब्लास्टोसी स्टांसपर मेल इंफर्टलिटी और जेनेटिक टेस्ट और गर्वस्थिशू का विविन्य प्रकार के जांच वर टेस्ट करते हैं अल्ट्रसाउंट टार्गेट स्कैन सब कुछ होता है यह हमारा साप्ताइक प्रोग्राम है जिसमें हम यूट्यूब कमेंट से क्वेस्टन लेकर हम उनका आंसर देने की कोशिश करते हैं मैं मिस्टर देवेन जी से यह अनुरोद करता हूं प्लीज गो हैट विद्ध फ्वेस्टन से बुड़ इवनिंग से चार मिस्केरेज ह जो चुके हैं क्या करना चाहिए यह कुश्चिन बहुत फ्रिक्वेंटली आता है और रिपीटेड मिस्कैरेज एक बहुत कॉमन चीज है और रिपीटेड मिस्कैरेज होने के लिए जो मैं बार बार यह कहता हूं कि जो रिपीटेड मिस्कैरेज होने के बहुत सारे रीजन ह पर सबसे common reason genetic है, genetic मतलब जो अंडा बनता है और जो शुक्राणू दोनों मिलके जो भून बनाते हैं उसमें अंडे की तरफ से कई बार जो 23 क्रोमोजोम आना चाहिए उसकी जगे पता चलता है 22 या फिर 24 क्रोमोजोम में दी आ जाए और ये इसके 23 से मिले तो 46 की जगे 47 या 45 वाले जो भून बनते हैं वो अधिकतर अबॉर्ट कर जाते हैं पर ये जो है ये बार बार रिपीट नहीं होते हैं पर यदि ये रिपीट हो रहे हैं इस कारण से तो husband wife का जाँच होना बहुत जरूरी है दूसरा ये जो miscarriages होते हैं कोशिश ये करना चाहिए कि मेडिकली अबॉर्शन ना करके मेडिकली टर्मिनेशन या दवाई लेके ना करके यदि डी एन्सी या इवैक्वेशन से इसको करें तो इसका जो material निकलेगा भीतर जो अबॉर्शन का उसका genetic test भी कराना चाहिए उसमें ये समझ में आता है कि वास्तों में यहां कुछ problem हो रही कि नहीं और इसको जो बनाने वाले husband और wife जो इनको बना रहे हैं अपने gamit से उनमें कोई problem है कि नहीं इसलिए उनका जाच केरियो टाइप तो करने चाहिए क्रोमोजोम की जाच करना चाहिए कई बार हम carrier screening भी करते हैं ऐसे ही बहुत सारी चीजों में जिसमें बच्चेदानी ठीक है की नहीं कोई दूसरा medical problem है की नहीं और बहुत सारा एक ऐसा रहता है जिसमें हम कोई कारण खोज नहीं पाते हैं ये देखा गया है कि यदि आप repeated miscarriage में आप कुछ भी treatment नहीं भी लें तो भी आपको pregnancy हो सकती है ये भी बोला जाता है कि जो miscarriage होता है उससे आपके शरीर में बहुत खराबी आ जाती है आगे जाके आपको बहुत problem होने वाली है अधिकतर ऐसा नहीं होता है और miscarriage के बीच का जो interval है बहुत लंबा भी नहीं रखना चाहिए यदि आपका AMH कम हो रहा है तो AMH कम होने के कारण अंडे का पावर भी घटेगा जिसमें miscarriage होने का chance बढ़ेगा इसलिए family जल्दी complete करना चाहिए six week में miscarriage का क्या कारण हो सकते है यह इसी से related question है six week में जो pregnancy होने का जो terminate होने का प्रधान कारण genetic होता है मतलब अंडे की तरफ से ठीक यदि quality वाला अंडा न survival of the fittest होता है जो fit होता है वही survive करता है और जो मा की कोख में ही survive नहीं कर पाया वो बाहर आके क्या survive करेगा इसलिए nature उसको अधिकतर switch off करती है क्या दो बार embryo transfer करने से pregnancy rate improve होता है यह question में तोड़ी सा समझ में इसलिए नहीं आया कि क्या एक ही cycle में दो बार embryo transfer करेंगे ऐसा पहले लोग करते थे day 3 और day 5 पर यह चलन ठीक नहीं था और इसमें कोई ऐसी pregnancy की वृद्धी नहीं हुई मैं कभी भी double embryo transfer नहीं करता हूँ या तो मैं day 4 या day 5 करता हूँ इसलिए इसका answer देना कि double embryo transfer करने से कुछ फाइदा होगा कि नहीं evidence based practice में ऐसान नहीं है फाइबरोईड में medicine या injection से काम हो सकता है दिपेंड करता है Fibroid कितना बड़ा है क्योंकि Fibroid के मेडिस्स होते हैं वे medicines Fibroid को थोड़ा चोटा कर सकते हैं पर Fibroid को गयब नहीं कर सकते हटा हम कि उनकी दवाईयां लेते लेते जितने दिन फाइब्राइट कम रहेगा फिर आप दवाई बंद करेंगे एधी प्रेग्नेंसी नहीं हुई तो फाइब्राइट का साइज फिर बढ़ सकता है इसलिए फाइब्राइट का अंतिम उपाय ऑपरेशन है या उसको निकालना है हर फा बताना चाहता हूं कि painful periods अच्छे होते हैं और painful periods अच्छे नहीं भी होते हैं तो जैसे यह period आया इसके एक महने बाद period आया इस period के शुरू होते समय यदि pain बढ़ता है और period चालू हुआ और खतम होते होते हैं ये खतम हो गया ये ये शो करता है कि इस lady को अंडे बनते हैं और progestron बनता है और वो withdraw होने के बाद में ये एक अकडन जैसी होती है मडोर जैसी होती है और ये period के साथ खतम भी हो जाती है कुछ दर्द ऐसे होते हैं जो period आने के काफी दिन पहले से चालू होते हैं और ये काफी दिन तक बने भी रहते हैं ये दो प्रकार के होते हैं इसको congestive dysmenoria बोलते हैं इसको spasmotic dysmenoria बोलते हैं जो congestive dysmenoria होता है वो दो कारण से होता है या तो pelvic infection हो मतलब आपके भीतर कोई infection का सूजन हो या फिर endometriosis हो endometriosis वाला जो जिसमें infection नहीं होता है लेडी अधिक तर अच्छे घर की रहती है आप ये notice करेंगे जैसे जैसे उम्र बढ़ती है इसका pain का मात्रा भी बढ़ता जाता है इसकी pain की intensity बढ़ती जाती है यदि ये बढ़ रही है और ये लेडी pregnant नहीं हो रही है या unmarried है तो कई बार ये इतना दर्द होता है कि इसमें फिर operation करना पड़ता है तो जो 5-7 दिन पहले वाला जो दर्द है इसका जात जरूर कराना चाहिए एक गाइनिक से जाके आप एक ultrasound जरूर करना बहुत जरूरी है जिसको tvs बोलते हैं इससे आपको पता चलेगा कि भीतर क्या problem ह कई बार इस pelvic infection के कारण जो दर्द होते हैं इसको आप एदी treatment दे देंगे तो ये ठीक भी हो सकता है endometriosis वाला जो दर्द होता है वो अधिकतर ठीक नहीं होता है उसमें pregnancy के साथ फिर वो कम होने लगता है क्या तीन embryo transfer करने से pregnancy के chance बढ़ता है पहले ऐसा सोचते थे कि हम ज्यादा embryo बिठाएंगे तो कोई ने कोई एक बैट जाएगा कुछ हद तक खिंग भी है बट ऐसा देखा गया है कि pregnancy rate single embryo transfer या double embryo transfer में सेम रहती है पर तीन embryo transfer करना आज कल हम लोग इसलिए नहीं करते हैं कि मान लीजिए कि तीनों एदी embryo बैट गहें तो जो triplet pregnancy होती काफी high risk होती है even twin pregnancy भी high risk pregnancy होती है बट private practice में regular practice में हमारी कोशिश यह रहती है कि आपकी pregnancy भी हो तो हम दो blastocyst बीठाते हैं उसके कारण कई वार twin pregnancy भी होती है जो एक high risk होती है बट प्रेग्नेंसी का थोड़ा चांस होने का चांस दो इंब्रियों बिठाने से थोड़ा सा तो बढ़ता है बट योरोप में और बाकी देशों में जहां पर सरकारी पूरा इलाज होता है वहाँ पर एक नियम बना दिया गया है चूकि ट्विन प्रेग्नेंसी में खर्च बहुत होता है ट्विन प्रेग्नेंसी के बच्चे प्रीमेचुर पैदा हो सकते हैं कि single embryo बिटाएं जिनका पहले seizure हो चुका है उनका हम single embryo transfer करते हैं बहुत सारी pregnancies हमारी single embryo transfer से भी हुई है सुनने और जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद प्लीज चैनल को subscribe करिए यदि आपको चैनल का content अच्छा लगता है और share जरूर करिए Thank you very much